नमस्कार दोस्तों में प्रिशान्त बहुत वाइट करता हूँ आए के लिए बिल यूटूब चैनल पर तो आज की जो यह रिपोर्ट मैं लेकर कहा रहा हूँ यह है बिहार बोट के दसवी मैट्रिक रिजल्ट के उपर और आप सब काफी समय से इंतजार कर रहे थे कि हमारे इसार कि निपर और चैनल ने वाले के लिए बिहार बोट यहार बोट क्लास 10 रिजल्ट तो यहाँ पर कोॉस्टेम के दीन गया है पेकर्टे सेरर के रिजल्ट निकलनी थी इसके उपर यहां पे और पर यहीज को फोट पोस्ट प्रोसेस बाकी है अगी बाद बाकी सारी चीजा प्रोसेस है लेकिन अभी भी सारी बागी काम बाकी है इसके वज़े से रिजल्ट नहीं निकल पाई है और कल साम को सारे बच्चे लगे पड़े थे यहां पे इंटरनेट पे अपने जो है वेफसाइट पर जाकर करके देख रहे थे लेकिन खुल नहीं रही थी सबको लगा कि रिजल्ट आ जाएगा आ जाएगा लेकिन रिजल्ट नहीं आया अब यहां पर जो ऑफिशल यह रूमर्स और रहा कि पुटिंग रेस्ट आफ रूमर्स ऑफ बीए सीबी मैट्रिक एक्जामनिशन रिजल्ट रिलीस तुड़े बिहार बोर्ड यहां पर आपको आपको जो कह रही थी कि रिजल्ट आपका कुछी समय में निकलेगा लेकिन इसके नियुज रिपोर्टर्स ने यहां पर आनंद किशोर जी को कॉंटे किया तो उन्होंने कहा है कि अभी भी चार से पांच दिन का समय लेसकते हैं यह लोग रिलीज करने में खेर अगर मैं आज की बात करू कि आज रिजल्ट निकल सकता है तो आज भी रिजल्ट नहीं निकल और पांच दिन का अभी भी डेडलाइन जारी किया गया है बिहार बोट के मैट्रिक के दसवी रिजल्ट के लिए तो अगर आपको चेक करना है तो आपको क्या करना होगा और आप सभी को मालूम है कि यह कोविट 19 का जो पैंडिमिक सिचुएशन चल रहा है इसके बीच में र रिजल्ट को रिलीज नहीं किया जा रहा है आप जिस भी डिस्ट्रिक से हैं या जिस भी सहर से आते हैं आप सभी को पता ही है कि यह जो वर्ल्ड का पूरा सिचुएशन चल लाए कि तक हड़ाव सिचुएशन है इसके बजह से यहां पर दसवी की रिजल्ट अभी तक के आ आपको जो है नहीं दिखी है और दिखेगी आने वाले कुछी तीन चार दिनों में अब अगला रिपूर्ट जैसे है कि तक मैं आपको पहुचाओंगा आप सभी तक जल्दी तक के लिए मैं चलता हूं धन्यवाद